लोकसभा चुनाव 2019 की हार और इस हार के बाद कांग्रेस पार्टी में खड़ा हुआ बवाल न जाने पार्टी में और कितनी कलह पैदा करके जाएगा। इस हार के बाद न जाने और क्या-क्या कांग्रेस पार्टी को झेलना बाकी है। नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news, मैं हूं आपके साथ मेघा। सीधे लेकर चलेंगे आपको पंजाब। पंजाब जहां की सियासत में भूचाल आ चुका है 2019 के चुनावी नतीजे सामने आ जाने के बाद। पंजाब जहां कांग्रेस के खेमे की आग आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ जलाकर खाक करती जा रही है। नवजोत सिंह सिद्धू पर आई मुसीबत के पांव हर बीतते सेकंड के साथ और भी ज्यादा मजबूत होते जा रहे हैं। अब तक पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन amrinder singh सिर्फ और सिर्फ सिद्धू को यहां पर आड़े हाथों ले रहे थे, सिद्धू के किए गए कामों पर सवाल उठा रहे थे। सिद्धू की जो परफॉर्मेंस है लोकसभा चुनाव 2019 में उस पर सवाल उठा रहे थे और सिद्धू की जनता के बीच विश्वसनीयता कितनी कम है उसे अपना मुद्दा बना रहे थे। लेकिन अब इन सबसे हटकर कुछ ही दिनों पहले amrinder singh ने नवजोत सिंह सिद्धू का मंत्रालय बदल दिया है। नवजोत सिंह सिद्धू को ऊर्जा विभाग दे दिया है संभालने के लिए। मुख्यमंत्री के इस फैसले से सिद्धू काफी ज्यादा नाखुश दिखाई पड़े। सिद्धू ने एक खत लिखा और खत लेकर सीधे यहां पहुंचे राहुल गांधी और प्रियंका गांधी वाड्रा से मिलने। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी और कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा को लेकर यहां पर नवजोत सिंह सिद्धू मन में आस लेकर आए हैं। उन्होंने ये तो नहीं बताया कि जो खत वो इन्हें सौंप कर गए हैं उस खत में क्या लिखा है, लेकिन ये जरूर कहा कि उन्हें भरोसा है उनकी बातों को समझा जाएगा। यहाँ पर नवजोत सिंह सिद्धू जो हैं अपनी बिखरती हुई राजनीति के टुकड़ों को समेटने में लगे हैं। कांग्रेस महासचिव और कांग्रेस अध्यक्ष से मुलाकात करके, और वहां दूसरी तरफ सिद्धू को कांग्रेस से बाहर कर देने के लिए मांग उठ गई है, जिसे लेकर जिस नेता के बारे में हम आपको बताने वाले हैं वो सिद्धू को लेकर कहते हैं कि सिद्धू को कांग्रेस पार्टी से बाहर हो जाना चाहिए, क्योंकि कांग्रेस कैसी राजनीति करती है यही अब तक सिद्धू नहीं समझ पाए हैं। नवजोत सिंह सिद्धू एक वक्त पर भारतीय जनता पार्टी के साथ थे, दूसरे वक्त पर बीजेपी के खिलाफ कांग्रेस से हाथ मिला बैठे। यहां पर सिद्धू ने विवादित बयान दिए हैं और विवादित बयान देने के बाद भी अब कांग्रेस में सिद्धू को लेकर बगावत छिड़ गई है। बगावत की नींव इतनी मजबूत हो चुकी है कि नवजोत सिंह सिद्धू को कांग्रेसी खेमे से बाहर कर देने को लेकर भी मांग अंदरूनी कांग्रेस में उठनी शुरू हो गई है। सिद्धू के सितारे काफी ज्यादा गर्दिश में चल रहे हैं, अभी से नहीं, 23 मई को आए चुनावी नतीजों के बाद से ही। अब तक पंजाब के मुख्यमंत्री सिद्धू के खिलाफ थे, लेकिन अब मुख्यमंत्री का समर्थन कर रहे amrinder singh के जो समर्थक हैं वो भी नवजोत सिंह सिद्धू के खिलाफ बयानबाजी करने से खुद को रोक नहीं रहे हैं। क्या हुआ है ऐसा, किसने सिद्धू को कांग्रेस से बाहर कर देने की नसीहत पार्टी को दी है? ये तमाम जानकारियां जानने के लिए आपको नजर डालनी होगी हमारी खास रिपोर्ट पर। देखिए जरा।
सांसद मनीष तिवारी कहते हैं, नवजोत सिंह सिद्धू के बयान से कांग्रेस को लोकसभा चुनाव में नुकसान हुआ है। सिद्धू अब दिल्ली जाएं या कोलकाता, कोई फर्क नहीं पड़ता। गौर हो कि ये बयान आया है सिद्धू की उस मुलाकात के बाद जो दिल्ली में हुई। उस मुलाकात के बाद जहां नवजोत सिंह सिद्धू ने कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी और कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा को एक पत्र दिया है और पंजाब में जो कुछ भी सिद्धू के साथ हुआ है इस पर विचार करने के लिए भी कहा है। नवजोत सिंह सिद्धू कांग्रेस पार्टी का बड़ा नाम है, लेकिन कांग्रेस से बाहर होते हुए अब कहीं ना कहीं दिखाई पड़ रहे हैं। कांग्रेस के खिलाफ सिद्धू के कई कदम गए, उन्होंने कई ट्वीट सोशल मीडिया पर ऐसे कर दिए जिसके बाद यही तथ्य निकलकर सामने आता है कि सिद्धू ऐसा सोचते हैं कि पार्टी जो है वो उनसे ज्यादा ऊपर नहीं है, बल्कि वो ही पार्टी से ऊपर हैं। अब आपसे बताते हैं कि आखिर इन सब की शुरुआत कहाँ से हुई। तो इन सब की शुरुआत यहाँ हुई थी कहीं और से नहीं, बल्कि शुरुआत इन सब की हुई थी amrinder singh से। पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन amrinder singh ने नवजोत सिंह सिद्धू के खिलाफ एक के बाद एक लगातार बयान देना शुरू किया और नवजोत सिंह सिद्धू ने पार्टी के ही खिलाफ होते हुए Twitter पर कई ट्वीट कर दिए, जिसके बाद राजनीति और भी ज्यादा गर्मा गई। अब इन सबको लेकर सांसद मनीष तिवारी कहते हैं कि सिद्धू मुलाकात के लिए दिल्ली जाएं या कोलकाता, कोई फर्क नहीं पड़ता। कैप्टन amrinder singh ही पंजाब में सर्वे सर्वा हैं। नवजोत सिंह सिद्धू को कांग्रेस में आए 2 साल हुए हैं, उन्हें कांग्रेस के कल्चर का ही पता नहीं। सांसद तिवारी, बता दें आपको, बातचीत के दौरान मीडिया के सामने उन्होंने सिद्धू को लेकर इस तरीके की बातें कही और साथ ही कहा कि मुख्यमंत्री कैप्टन amrinder singh से सभी कैबिनेट मंत्रियों को नक्शे कदम पर चलकर सीखना चाहिए, क्योंकि कैप्टन साहब की राजनीतिक व अन्य विषयों सहित सरकार चलाने की समझ उच्च कोटि की है। बीएसपी के पक्ष में दुआबा में मतदाताओं के झुकाव चिंता का विषय है, जिस पर हम मंथन करेंगे।
बता दें आपको, amrinder singh जो पंजाब के मुख्यमंत्री हैं, उनका सिद्धू के साथ झगड़ा काफी पुराना है। कहा जाता है कि सिद्धू जब बीते साल पाकिस्तान दौरे पर गए, पाक सेना प्रमुख से गले मिलने के बाद वापस आए तो उन पर कैप्टन अमरिंदर ने सीधा हमला बोला। सिद्धू की पत्नी नवजोत कौर ने चुनाव के दौरान आरोप लगाया कि मुख्यमंत्री amrinder singh ने उन्हें अमृतसर से पार्टी का टिकट नहीं मिलने दिया। इन सब के बीच में अब सिद्धू के इस्तीफे का ऐलान होना बाकी है। कहा जा रहा है कि अगर कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी भी सिद्धू के बारे में कुछ नहीं सोचते तो सिद्धू कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा दे देंगे।